टीवी सीरियल Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में फैमिली ड्रामा खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। इस सीरियल की कहानी अक्षरा, अभिमन्यु और अभिनव के इर्द गिर्द घूम रही है, लेकिन अब मंजरी ने अक्षरा-अभिमन्यु को एक करने की ठान ली है। इसी वजह से सीरियल के अपकमिंग एपिसोड में नया हंगामा होगा। प्रणाली राठौड़ और हर्षद चोपड़ा स्टारर इस सीरियल में देखने के लिए मिलेगा कि मनीष गोयनका का सारा गुस्सा मंजरी पर फूटेगा। हालांकि इस बीच मंजरी भी अपनी बात पर अड़ी रहेगी और इस वजह से लड़ाई अबीर की कस्टडी पर पहुंच जाएगी। इस लड़ाई में एक बड़ा फैसला लिया जाएगा। टीवी सीरियल Yeh Rishta Kya Kehlata Hai के अपकमिंग एपिसोड में देखने के लिए मिलेगा कि मनीष गोयनका मंजरी को खरी खोटी सुनाते हुए बोलेंगे कि आपने अक्षरा और अभिनव की जोड़ी पर सवाल उठाने जैसे ओछी बात कैसे कर दी। हमने हमेशा आपकी इज्जत की, इस शादी में भी मान सम्मान के साथ बुलाया, लेकिन आपने यहाँ आकर हमारे बच्चों पर सवाल उठा दिया। इस मौके पर स्वर्णा भी खुद को रोक नहीं पाएगी और बोलेगी, ये सभी हमारे बच्चे हैं और आपने हमारे बच्चों को ही सिर झुकाने पर मजबूर कर दिया। अक्षरा-अभिमन्यु को एक करके अभिनव को दूर करने वाली बात आप पहले अपने बेटे से तो पूछ लेती। सीरियल में आगे देखने के लिए मिलेगा कि मनीष गोयनका बार बार मंजरी से जवाब मांगेगा, लेकिन वह सफाई देने के लिए साफ इनकार कर देगी। वह बोलेगी, मैं सफाई तब दूंगी जब मुझे कुछ कहने का अफसोस होगा। आज बेशक सबको मेरी बात गलत लग रही है, लेकिन आगे चलकर यही सच होने वाला है। अक्षरा और अबीर मेरे बेटे अभिमन्यु की खुशी है। मंजरी की ये बात सुनकर सब हैरान रह जाएंगे और अभिमन्यु अपनी मां को रोकने की कोशिश भी करेगा। वहीं मंजरी आगे बताएगी कि उसे अभिनव से कोई परेशानी नहीं है, वो बस अभिनव को उस दर्द से बचाने की कोशिश कर रही है जिसका सामना उसे आगे चलकर करना पड़ सकता है। मंजरी की ये बातें दोनों परिवारों के बीच आग लगाने का काम करेगी। Yeh Rishta Kya Kehlata में आगे अक्षरा सबकी सारी बातें सुनने के बाद जवाब देने आगे आएगी। वो कहेगी, ये सारी बातें आपका सपना हो सकता है, मेरा नहीं है। आपने जो परफेक्ट फैमिली का जो आइडिया बनाया है वो मुझे नहीं चाहिए। मुझसे रिश्ता तोड़कर बाहर निकाल दिया गया था, अब भरोसा कभी नहीं जुड़ेगा। इस दौरान अक्षरा आरोही और अभिमन्यु की भी बात करेगी, जिससे मंजरी की बोलती बंद हो जाएगी। सीरियल में आगे मंजरी और मनीष गोयनका के बीच बहस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी और बात कोर्ट तक पहुंच जाएगी। मनीष मंजरी से कहेंगे कि अब अबीर का फैसला कोर्ट में होगा। साथ ही फैसला होगा कि अगर अबीर की कस्टडी अभिमन्यु को मिलती है तभी उसे सच बताया जाएगा। ये बात मंजरी मान लेगी।
फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।